किस अस्पता में हुआ है सर हम लोग नोईटा में रहते हैं मैं और मेरे हस्बेंट अभी फोली में हम लोग भिहार आए हुए थे सर फोली बनाने के लिए फुरी सामनी का गेट टूगेदर था 9th April को मेरे हस्बेंट की तव्यत खराब हुई फीवर हुआ उनको काफी थे हमने कोरोना का दो दो तीन तीन बार टेस्ट करवाया नेगेटिव आया आटी PCR के लिए दिया तो वहां पे भागलपूर में सर्थ भागलपूर में थे हम लोग वहां पे एक दिन दो दिन वेट करत करते करते दस दिन तक रिपोर्ट नहीं आया फिर हमने नोईडा के एक डॉक्तर है उनसे कंसल्ट किया वीडियो कंसल्टेशन से उन्होंने बोला कि सिटी चेस्ट करवाना है हम लोग भागलपूर गये और सिटी चेस्ट करवाए तो उसमें उनका इंफेक्शन आया 60% नहीं था इन्फेक्शेट था बस मां की लंग्स का हर चीज पॉफेक्श था सारा चीज नाक का गले का सब कुछ नॉर्मल था उसमे रिपोर्ट में था फिर हम लोग नेक्स डे लोकल हॉस्पिटल है भागलपूर में लोकल हॉस्पिटल लेके आये ओं पर अडमिट कराया ह मेरी मदर की भी तब्यद खराब थी मेरी ममनी और मेरी हस्बन दोनों एक साथ अडमिट हुए उहां पे इतनी लापरवाही हुई उनके साथ इतनी लापरवाही हुई डॉक्टर साते थे बस विजिट के लिए दस मिनट देख के गए उसके अलावा जितने भी वहां पे नर्स थे सारे के सारे जलात थे सर कोई दवाई तक नहीं देना चाहता था पेसे मेरी मदर टचुड बेटर कंडिशन में थी थोड़ी मेरे हस्बन बोल भी नहीं पा रहे थे उस समय तक इशारे से पानी का ऐसे से बताते थे लेकिन कोई उनको पानी नहीं पिलाता था सर वो चूड बिषकिल से मिल रहा है, डॉक्टर ने वहाहां सगेट्टिया, मेरे दो दो पेसेंट थे हो हाँ, हमने बहुआब बहुत मुश्किल से अरेंज किया, जब इन्जेक्शन मिला तो एक दिन रात को इन्जेक्शन देने लगे, हाफ इंजेक्शन फ्लोर पे गिरा दिया उन्होंने, हमने कहा कि इतना महंगा इंजेक्शन है, इसी का असर होके ठीक होते हैं, आपने कैसे गिरा दिया, उन्होंने कहा कि पचास हजार का भी गिरा देता ना तो तुम कुछ नहीं कर पाती अभी, हम लोग चुप चाप वहां से सर हट गए, थोड़ी दिर बाद वहां मेरे हस्मेन को मैंने देखा कि उन्होंने दो तीन बार पॉटी किया था, उस यूरीन पास किया था, कोई क्लीन करने नहीं आ रहा था, सर छे घंटे से वह उसी गंदगी पर पड़े हुए थे, उन्होंने मुझे फिर फोन किया, बस फोन कर पाते थे, सर बोल भी नहीं, बस कर दे किजिए, जोती कुमार एक कम पॉंदर था वहां पे, uploaded के नहीं वहां फोन पॉर सिर्श खोन्स हॉपी कुमार, पॉर स्थरों कोई कुमार, सर स्कनित गी नहीं सरों किया, रात में यह लूग रूपने नहीं दे रहे updating पसंटम उसको डोले नहीं the time that is really it time safest dem çal где कह के और मैं अपने हस्बें से बात करने लगी इशारे से वह बात कर रहे था और पूरा पसीना उनको चल गया उनको चल गया पूर नहीं पा रहे थे वहूँ जब हम लोग थीट थे ना मैं बाहर निकलती थी ना कोई मुझे ऐसे देखता था ना नॉर्मली ही तो कहते थे बहुत देखते रहे हैं मेरी नहीं, और में लिए प्रेव कोई दुपता खीच रहा है। और जब मैं इन इस आइंगी को देखा ना तो मुस्कुरा रहा था। मैंने से दुपता खीचा और मैं कुछ नहीं बोला ही डर से कि मेरे हस्मेर यहां पहे है, मीरी माँ यहां पहे है, यह लोग कुछ कर देगा. इस नहें, बाहर निकली मे बाहर निकल कहें द troubling से बैठ गशी 특별 है मुस्कुरा करके बोला, मैं ध्यान दक्वेंगा। मैंने मुस्कुरा के आथ ठीक है अब ध्यान देखना। मैंने कुछ नहीं बोला, उसको कुछ भी नहीं, दो-तीन दिन बाद, ऐसे ही कोई, कोई सोविधा नहीं, कुछ नहीं, मेरे हस्पिन की तब्यद उस दिन से बिगरी, जब रात के दो बजे में मेरी मधर के बगल वाले बेड़ पे, एक अंकल मास उनका हट गया था, और उनकल को बुला रहे थे, और मेरी मम्नी चिला रही थी, जल्दी आईये, यह मठ जाएंगे, जल्दी आईये, यह मठ जाएंगे, कोई नहीं आया और अंकल ने दम तोर दिया, ऐसे तीन-चार लोग उस दो-तीन दिन के अंदर दम तो रहे हैं, बिना के रॉर के, बिना नर्स के आ उन्होंने माया गंज रेफर कर दिया भागलपूर माया गंज हॉस्पिटल हम लोग अभी माया गंज आए माया गंज की और हालत खड़ाब है सीव में चार बेड़ था मेरे हस्बेन के बगल वाले बेड़ पे चार लोग छह से साथ घंटे में चार लोग खतम हुए क्यों खत में डर गए शाम होते होते मेरे हस्बेन की तब्यत अचानक से खराब होने लगी पूरा यह सब राई हो गया एक लेयर वाइट कलर का जम गया उनके ऊपर बहुत ज्यादा खराब हो गई हम लोगों को समझ भी नहीं आ रहा था कि हो क्या रहा था अचानक से मेरे दिमाग मे है बुलाने डॉक्टर को माया गंज में तो क्या रहे है या रात में मिन ले दोगे ने दोगे रात में मिन देखा जाके सब्धार घर जाके सब लाइट ऑफ कर देखान से ओर सब नीचे बिछा कर भी देख रहा है और शुरह हैं और दर्वाजा तक नहीं खोला सब मेरे हस् बस मास्क लगा के छोड़ दिया था, ऑक्सीजन सप्लाई आ ही नी रहा था, जब बहुत कम हो गया था, वो डॉक्टर आये और पाइप लगाया, मेरे हस्बिन तुरंत भी जिंदा हो गया, उस ये दिन से उनके दिमाग में वो ऑक्सीजन की किलत का डर बैठ गया सर, बहुत, साथ गंडे बिन ऑक्सीजन की रहे, सर लड़ते रहे, लड़ते रहे, फिर उस दिन इतना वो डर गया, वो बोले नहीं, आप हमको कहीं बाहर लेके चलो, दिल्ली में सर, हम पतना आये, राजिश्वर हॉस्पिटल में सर पतना आये, यहां पर इन्होंने कहा, आईसीउ में अटेंडेंट नहीं अलाओड है, नहीं जाओगे आप, मेरे हस्पिन रोने लगे कि मेरी वाइफ को बस भेज दो, वो रहे कि तो मैं ठीक हो जाओँगा, इन लोगोंने नहीं अलाओ किया, सर, मैंने देखा, एम्बूलेंस से हम लोग भागलपूर से पचना आये थे, एम झालाओ, सर, मैंने बोला एग थे, आजरा रहे किसी, पाहर से, तो एक दॉक्नर मुझे कहता है, घूड़िये ना, वो छोड़ा तो ऐसे ही ला रहा है, जब से हाया है, मैं मैं उस चुछ नहीं कर पाई पर उसके पाद, उनक अज Points that was 37 हो गया, मने थे मेरे साथ मैंघी मेरे जियाटी थे और मेरे जेड थे तब मैंने जियाटी से बोला कि अब मेरे से नहीं रहा होगा मुझे किसी तरह से अंदर भीजवाई है तब उन्हों ने जबरदस्ती मुझे अंदर भेजा और 37 से 74 मैंने कर दिया 10 मिनत में मेरे बाबू का मेरे बाबू का ऑक्सिजन सारी के अटेंडेंट बैठे हुए थे तो एक डॉक्टर ने मुझे बोला अटेंडेंट अलॉड नी रहेंगे तो कैसे काम चलेगा सब तो को रिमार पर रहे हम लोग इतना देखे हम लोग क्या मड़ी जाए खास्ते खास्ते सब को देखके बैठी है चुपचा पर देखि हो आज एक महीना पर मैंने ब्रॉच किया है सर एक महीनेपर ब्रॉच किया है मैंने बाबु को बहुत ठीक कर दिया इतना में मास्क लगा कि बाबु को मैंने जूस दाल डोटी सब कुछ पिलाया सर इतने ठीक हो गए ना कि जो डॉक्टर फर्स्ट दे बोला था ये बचेगा नहीं वो डॉक्टर सर तीन चार दिन बात कहता है टचुड क्या कर दिया अपने इनके साथ ये तो एकदम ठीक हो गए गजब का फाइड दिया आप दोनोंने मिलके मुझे क्या पता था कि मैं फाइड दे रही हूँ और ये लोग मेरे बाबु खतम कर देंगे इतना ऑख सीजन का किलत सर मेरे बाबु डर गया बहुत ज्यादा ऑफी जिन देखता था और कहता था रो खतम हो जाएगा मैं पता चले और और देंक Mध घंटे के लिए inspiration सप्लाई बंद कर देते थे ताकि बेचैन होके लोग खड़ी दे उन ही से हम भी खड़ी दे सर मैंने भी खड़ी दा क्या करते क्या करते हमें भी तो चाहिए था पर सो सुबह में हमारे पास एक ही सिलिंडर था पाइपलाइन बंद हो गया मेरे हस्बंड को बाइप लगा हु यहां पर राजश्वर में डॉक्टर अखिलेश गंदे गंदे इसारे कर रहा था मुझे सर चलता था ना तो मुझसे सट के क्रॉस करता था सर मैं इंग्णोर कर देती थी कि मेरा हस्बंड है यहां पर बढ़ना कर बाहर हो था चपल खोल के मैं मारती सर ऐसे हिंसान को में माय मैं घंग इंग ऊस्पिटल में डॉक्टर कोई भी दॉक्टर न है कोई सीञर डॉक्टर नुय जूर्वर यह डॉक्टर नी और पैसawaSU न की स्टी कर देने कि फ passive कadia गया यह विवा नद का क्या करते हैं ।न आग कोई चीज नहीं होती है एंसे के अंध्र कर देते ह यह बड़े डॉक्टर आये यह बड़े डॉक्टर आये उन्होंने पैसेंट को देखाने है वोला इसके आफी जो थरेपी वह पैसेंट को कुछ नहीं बदलाब सीपया पे पड़ा हुआ पैसेंट और उसको देखने के लिए 24 गंडे में कोई नर्स नहीं आती है रूम बंद क सबसे पहले तो मुझे कोई प्लैटफॉर्म मिले जिस पर मैं यह बोल सकूँ टीवी पर जाके ताकि लोग बचे अब जिसके साथ जो हो नहीं हो तो सेकेंडरी है हमारे जैसे जो लोग उसे पड़े है न जो यह छोर के भूल जाते हैं कि पेशिंट का ख्याल डॉक्टरस रखेंगे वो जा कि अपने ख्याल रखेंगे तो सम मर जाएंगे सर्, सम मर जाएंगे एक डॉक्टर एक दिन आयर राजिश्वर में कहते हैं और यह बेट अभी तक नहीं खाली हुआ है मतलब यह आदमी अभी तक नहीं मरा है एक आदमी के बारे में आप सोचो सर्जरासा आप सोचो सर्जरासा मेरे हस्मेन को वेंडिलेटर पे नहीं रखा सर वो शायद बच जा यह प्यार सकता है प्रेस्ट प्रेस्ट बेल इकन अभी तो यूब अबिस अनफ अनफ अधन अदेख